हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं financial accounting BCom and BBA students के लिए और अभी हमारा Financial Accounting का बेसिक लेवल वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है। आज का तो टॉपिक है वो है goods and assets. Goods and assets के बीच में डिफरेंस क्या है वो सीखेंगे और हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चल रहा है journal entries, यानी कि हम यहाँ पर journal entries बनाना सीख रहे हैं। तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो गुड्स और एसेट्स होती है और इसके बीच का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, क्योंकि गुड्स एंड एसेट्स से रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होंगे बिजनेस में उसकी जर्नलाइज करने के लिए उसको या उसकी journal entry बनाने के लिए उसको बुक्स में रिकॉर्ड करने के लिए आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए और इनमें रूल्स कैसे एप्लीकेबल होते हैं, क्या डिफरेंस होता है वो भी अच्छे से पता होना चाहिए। तो सबसे पहले बात करूं भैया गुड्स एंड एसेट में क्या डिफरेंस है, तो बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, बिल्कुल सिंपल रखना है। देखो, अगर बिजनेस के अंदर कोई भी प्रोडक्ट हम बाय करते हैं, मतलब खरीदते हैं और उसको यूज करते हैं, तो वो हो गई एसेट्स। मोटा मोटी अभी यही समझो, फिर आगे इसकी डेफिनेशन और बढ़ेगी जब हम फाइनल अकाउंट तक जाएंगे, है ना। तो अभी कोई नीचे कमेंट करके, कोई बड़े जानकार लोग भी होते हैं, नीचे कमेंट करके बता रहे सर आपने आधी अधूरी डेफिनेशन बताई। तो बेटा अभी मैं सीधी अभी एबीसीडी सिखा रहा हूं, तो मैं क्या सीधी आपको बुक लिखने के लिए दे दूंगा क्या? क्या आप सीधी बुक पढ़ लोगे क्या? इंग्लिश पढ़ लोगे आप, अच्छे से समझ लोगे? अभी एबीसीडी भी नहीं आती है तो बस, तो अभी तो अल्फाबेट सीख रहे हैं, तो इसीलिए मैं एसेट्स की आपको एकदम करेक्ट और पूरी डेफिनेशन तो अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि वो समझ नहीं आएगी, बट मैं इतना जरूर बता देता हूं, journal entry करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है एसेट वो है जिसको हम परचेज करते हैं और यूज करते हैं। हम मतलब बिजनेस, अपने आप को बिजनेस मानो। अगर Financial Accounting को अच्छे से समझना है खुद को बिजनेस मान लो, क्योंकि आप अकाउंटेंट बिजनेस के ही हैं, तो अपने आप को बिजनेस ही मान के समझो। अब आप बिजनेस हैं और आप कोई प्रोडक्ट को बाय कर रहे हैं और उसको यूज कर रहे हैं, वो एसेट है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए सबने एक चीज देखी होगी, सबने एक बिजनेस तो देखा ही देखा है, वो किराने की दुकान हर घर के पास पास में आपको मिल जाएगी। तो किराने की दुकान वाला अगर कोई ऐसी चीजें बाय करता है जिसको वो क्या करेगा, यूज करेगा, वो सब एसेट है। जैसे जैसे कि बिल्डिंग जिसके अंदर किराने की दुकान है या जो शॉप है, है ना, तो वो क्या है, वो उसने क्यों खरीदी है? अगर रेंट पे नहीं लिए, खुद ने खरीदी है तो क्यों खरीदी है? बेचने के लिए नहीं, यूज करने के लिए एसेट। किराने की दुकान के अंदर आपको फ्रिज मिलेगा, फ्रीजर मिलेगा, वो क्यों उसने परचेज किया? क्या वो फ्रिज की दुकान है? क्या वो फ्रिज को बेचेगा? नो, तो वो उसको यूज करेगा, उसके अंदर मिल्क, बटर, कर्ड और आइसक्रीम्स, है ना, सॉफ्ट ड्रिंक्स, है ना, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ये सब रखेगा वो उसके अंदर, चॉकलेट्स, तो वो इसको यूज करेगा फ्रीजर को, तो वो फ्रीजर उसके लिए एसेट है। अच्छा, जो उसने फर्नीचर लगा रखा है, जो उसने काउंटर लगा रखा है, वो क्यों परचेज किया है? यूज करने के लिए एसेट है।
आया समझ में? फैन है, क्यों यूज किया है? कूलर लगा हुआ है, क्यों? एसेट है, वो उसको आगे बेचेगा नहीं। ऐसी सारी बड़ी बड़ी एसेट्स या ऐसे बड़े बड़े प्रोडक्ट्स जिसको वो यूज करता है ताकि बिजनेस को अच्छे से चला सके वो। Without freezer, without building, without counter, without furniture, without cooler, क्या वो किसी भी बिजनेस को अच्छे से स्मूथली चला पाएगा? नहीं। तो एसेट्स जो होती है उसकी दो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, दो उसके फीचर्स होते हैं। क्या? एक तो एसेट वो होती है जिसको परचेज करके आगे बेचते नहीं है, यूज करते हैं। हाँ, यूज करने के बाद जब वो पुरानी हो जाए तो बेचे, वो अलग बात है, लेकिन उसको उद्देश्य, उसका ऑब्जेक्टिव, उसका पर्पज खरीद के यूज करना होता है। सेकंड फीचर होता है एसेट का कि जब हम यूज करते हैं तो उससे होता क्या है, उससे हमारे बिजनेस को ऑपरेट करने में हेल्प मिलती है, बिजनेस को चलाने में ये सारी एसेट्स सहायता करती है। तो हो गई एसेट्स। अब आ जाते हैं गुड्स पे। गुड्स वो है जिसको इसी उद्देश्य से, इसी पर्पज से खरीद रहे हैं कि उसको खरीदेंगे और फिर बेच देंगे और प्रॉफिट कमाएंगे। तो ऐसा कोई प्रोडक्ट जिसको हम इसलिए खरीद रहे हैं ताकि परचेज करके क्या करें, सेल करके प्रॉफिट कमाएं, वो सब गुड्स हैं। अब किराने की दुकान की बात करूं तो मैंने जैसे बोला था, जैसे उसके पास मिल्क है, बटर है, आइसक्रीम्स है, कोल्ड ड्रिंक्स है, बिस्किट्स है, उसके पास दालें हैं, चावल है, ब्रेड्स है, जो भी उसके पास प्रोडक्ट्स है वो उसने सब क्यों खरीदा है? खाने के लिए नहीं, बेचने के लिए। तो वो सब क्या है? गुड्स है। तो क्या गुड्स है, क्या एसेट है, वो डिपेंड करता है बिजनेस पे कि वो बिजनेस उसका क्या करता है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए एक प्रॉपर्टी डीलर है, वो क्या करता है, बिल्डिंग्स को परचेज करता है, प्लॉट्स को परचेज करता है और आगे सेल करता है। तो उसके लिए प्रॉपर्टी यानी कि जो उसकी बिल्डिंग्स है, जो प्लॉट्स है, वो सब उसके लिए क्या है, गुड्स है। लेकिन वो का वो बिल्डिंग उस किराने वाले के लिए क्या था, एसेट। फ्रीजर की दुकान पे आ जाते हैं, जो फ्रिज और electronics item, TV, fridge, AC है ना, ये सब बेचता है, ऐसे शोरूम में चलते हैं। अब बताइए उस शोरूम वाले के लिए फ्रीजर क्या है, उसने क्यों खरीदा है? उसने इसलिए खरीदा है ताकि वो उसको बेचेगा ना कि यूज करेगा। तो शोरूम के वाले के लिए वो फ्रीजर गुड्स है, और वो का वो फ्रीजर किराने वाले के लिए क्या था, एसेट था। तो क्या एसेट है, क्या गुड्स है, वो डिपेंड करता है कि जो भी बिजनेस है वो उस प्रोडक्ट का क्या कर रहा है, उसको परचेज करके यूज कर रहा है ताकि बिजनेस को ऑपरेट कर सके तो एसेट है। उसको परचेज करके इसलिए परचेज किया है ताकि उसको सेल के प्रॉफिट कमा सके, बेच के प्रॉफिट कमा सके, तो गुड्स है। सिंपल, थोड़ा सा लंबा रहा लेकिन क्लियर हो गया, गुड्स एंड एसेट्स। अब आते हैं इसकी journal entries पे, थोड़ा सा देखना। अभी मैं परचेज करता हूं, चलो मैं परचेज की एंट्री बना, परचेज मतलब बाय करना, हिंदी में बोले तो खरीदना या क्रय करना भी बोलते हैं, ठीक है, ओके। अभी दो चीजें परचेज करते हैं, समझना अच्छे से, ठीक है, मैं थोड़ा फास्ट चलूंगा। एक परचेज करते हैं हम गुड्स, गुड्स परचेज करते हैं, ठीक है, या पहले एसेट कर लेते हैं, चलो पहले एसेट्स परचेज कर लेते हैं और फिर यहाँ हम एक परचेज करने की एंट्री बनाएंगे गुड्स की। अब समझना दोनों है, एग्जाम्पल भी दे देता हूं मैं यहां पर, दिख तो रहा है ना आपको? हाँ दिख रहा है, मैं नहीं दिख रहा हूं, ये तो दिख रहा है, बस चलेगा। एग्जाम्पल के लिए एसेट्स में मान लेते हैं हमने कोई एक मशीन परचेज कर ली, बिजनेस में मशीनरी चाहिए होती है ना, मशीन परचेज रुपीज वन लाख, एक लाख रुपए में कोई मशीन परचेज करें। आपको सिंपल यहां पर कोई पर्सन तो दिख नहीं रहा है तो पर्सनल रूल तो लगेगा नहीं। अब मैं यहां बैठ के आपको रूल नहीं याद कराऊंगा, उसका लेक्चर अलग से था और आपने वो याद कर लिया होगा, ऐसा मैं मान रहा हूं। सो, यहां पर पर्सन तो है नहीं तो पर्सनल रूल तो लगेगा नहीं, तो यहां पर रियल रूल लग सकता है क्योंकि यहां पर प्रोडक्ट है, वस्तुएं हैं, दो हैं, एक है मशीनरी और एक है कैश। और प्रश्न, जो रियल रूल है वो क्या बोलते हैं, what comes in debit what goes out credit. कुछ भी वस्तु बिजनेस में आए तो डेबिट करो, जाए तो क्रेडिट करें। हम मशीनरी परचेज कर रहे हैं तो मशीन एक परचेज कर रही हैं तो मशीन कम्स इन है तो मशीनरी को क्या कर देंगे, डेबिट, रियल रूल्स के हिसाब से। और पैसा, मशीन खरीदेंगे तो पैसा देना पड़ेगा और अभी दिया है हाथों हाथ, उधार तो है नहीं, तो गोज आउट तो क्रेडिट। तो यहां पर एंट्री क्या हो जाएगी, देखो simple, machinery account debit, machine या machinery account debit to cash. Last lecture में ये एंट्री बनाना सिखाया था ना मैंने आपने, हाँ सिखाया तो था सर, बस वही है। ओके, ये हो गया, ठीक। अब आ जाओ हम गुड्स परचेज करके देखते हैं। हाँ, इसके नीचे नरेशन लिख सकते हैं आप, मशीन परचेज है ना, और आप चाहे तो जनरल भी फॉर्मेट बना के एंट्री कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिखाने के लिए जनरल का फॉर्मेट नहीं बना रहा हूं क्योंकि मैं तो एक चार्ट बना रहा हूं जिससे आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता चले। अभी सेम हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं गुड्स परचेज का। Goods purchased rupees one lakh, one lakh में हमने गुड्स परचेज किया। अब गुड्स क्या होता है, अब गुड्स का कोई नाम नहीं होता, ऐसा नहीं कि दाल खरीदी, किराने वाला ऐसा थोड़ी बोलेगा कि दाल खरीदी, चावल खरीदा, चॉकलेट्स खरीदी, नहीं, उसके लिए वो सब गुड्स है। जिसको खरीदता ही इसलिए ताकि बेच के प्रॉफिट कमाए, वो सब उसके लिए गुड्स है, उसको सबको गुड्स बोलता है। बोलते हैं ना माल आ गया क्या, तो माल, हिंदी में गुड्स को माल बोलते हैं। Okay, goods purchase rupees one lakh. Okay, अब यहां पर देखिए बेटा, यहां पर पर्सन है नहीं तो पर्सनल रूल तो लगेगा नहीं, लेकिन रियल रूल लगेगा। गुड्स परचेज कर रहे हैं तो गुड्स कम्स इन, है ना, गुड्स परचेज कर रहे हैं तो गुड्स कम्स इन तो डेबिट, और पैसा जाएगा गोज आउट तो क्रेडिट। तो एंट्री क्या होनी चाहिए एक हिसाब से, एंट्री होनी चाहिए गुड्स अकाउंट डेबिट। अब ध्यान से देखना बेटा थोड़ा सा, टू कैश वन लाख।
ये दिख रहा है अमाउंट, हाँ चलो 1 लाख। अब यहां देखो बेटा, अभी तक तो आपको कोई एकदम इजी लग रहा होगा, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। अगर आप कोई एसेट परचेज करते हैं ना, चाहे मशीनरी परचेज करो, लैपटॉप परचेज करो, कंप्यूटर परचेज करो, फ्रीजर परचेज करो, बिल्डिंग परचेज करो, कोई भी एसेट आप परचेज करेंगे तो उस एसेट्स का नाम आएगा। जैसे एसेट परचेज करी तो एसेट्स कम्स इन तो डेबिट किया, मशीनरी तो मशीनरी अकाउंट डेबिट, लैपटॉप होता तो लैपटॉप अकाउंट डेबिट, कोई भी होता उसका नाम आता। लेकिन गुड्स के केस में आप कोई भी जो ऐसी चीज जिसको आप बेचोगे उसको परचेज कर रहे हो उसको गुड्स बोलते हैं। लेकिन कम्स इन तो है इसलिए गुड्स को डेबिट किया, लेकिन गुड्स को डेबिट नहीं करना है। क्यों? क्योंकि सहूलियत के लिए, अच्छे से समझने के लिए, फटाफट से समझ में आ जाए, इसलिए हम गुड्स ना लिख के उसकी जगह क्या लिखते हैं पता है? हम लिखते हैं परचेज अकाउंट। तो परचेज अकाउंट का मतलब यही है गुड्स परचेज किया है। परचेज का मतलब यही है कि क्या परचेज किया है, गुड्स परचेज किया है। तो परचेज तो एसेट भी करी थी, लेकिन वहां परचेज नहीं आएगा, वहां मशीनरी आएगा। लेकिन गुड्स परचेज करोगे तो गुड्स का नाम ना आके उसकी जगह क्या आएगा, परचेज आएगा। और डेबिट क्यों हो रहा है? क्योंकि गुड्स कम से है, इसलिए परचेज अकाउंट को डेबिट कर लिया। ये डिफरेंस है इसकी accounting के अंदर। आगे चलते हैं थोड़ा सा, ये आप आ, लिख सकते हो पोज करके या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैं आगे अब थोड़ा सा आपको बढ़ता हूं और मैं अब journal entry कराता हूं आपको सेल की। अगर सेल होती तो क्या होता, अगर हम गुड्स को सेल करते या फिर एसेट्स को सेल करते तो क्या होता, उसकी journal entry क्या होती, तो थोड़ा सा देखना। आ जाइए सेल्स पे आ जाते हैं। सर एसेट को तो सेल करते ही नहीं है ना, आपने तो बताया। अरे बेटा यूज करके फिर पुरानी हो गई तब तो सेल करेंगे ना। OLX का ऐड देखा है ना, पुराना जाएगा तभी तो नया आएगा, ठीक है, ऐसा ही कुछ है ना। हाँ तो पुरानी एसेट हो गई तो बेच भी सकते हैं ना, ऐसा जरूरी नहीं। लेकिन जब खरीदा था तब उसका उद्देश्य ये नहीं था कि उसको बेचेंगे, लेकिन उसको यूज कर लिया, पुरानी हो गई, नहीं लेके आनी है तो बेचेंगे। अब मुझे अगर कोई नया मोबाइल लेना हो या नया कंप्यूटर लेना हो मेरी ऑफिस के लिए, नया प्रिंटर लेना हो, नया कैमरा लेना हो, तो मैं क्या करूंगा, पुराना बेच दूंगा और क्या, किसी के काम आएगा। तो एसेट्स को यूज करने के बाद कई बार सेल किया जाता है। तो अगर आप एसेट्स को सेल कर रहे हैं या फिर आप गुड्स को सेल कर रहे हैं, अगर आप एसेट्स को सेल कर रहे हैं तो देखिए एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल के लिए जो मशीन परचेज करी थी ना उसको बेच देते हैं। चलिए मशीनरी कुछ टाइम यूज करी, अब बेच देते हैं। मशीनरी सोल्ड रुपीज, मान लेते हैं अब सस्ती बिकेगी वो ट्वेंटी थाउजेंड में, काफी यूज कर ली, बीस हजार का बच गया वो माल, वो मशीन सॉरी एसेट। तो अब यहां पर देखो बेटा रूल कौन सा लगेगा, रियल, क्योंकि पर्सन तो है नहीं, पर्सनल रूल लगेगा नहीं। मशीनरी क्या है, गोज आउट है, क्योंकि बेच रहे हैं तो जाएगी, गोज आउट है तो क्या करेंगे, क्रेडिट। और पैसा कम्स इन, क्योंकि बेचेंगे तो फ्री में तो बेचेंगे नहीं, तो इसको क्या कर देंगे, डेबिट। तो एंट्री क्या हो जाएगी, बड़ी सिंपल, कैश अकाउंट डेबिट क्योंकि पैसा आएगा, और मशीनरी जाएगी तो टू मशीनरी, मशीनरी का नाम आएगा क्योंकि ये क्या है, एसेट है, एसेट का नाम आता है, चाहे परचेज करो चाहे सेल करो। बट गुड्स के केस में देखिए बेटा, अगर हम इसकी जगह गुड्स सेल करें, और गुड्स तो डेली सेल होता है, उसको परचेज इसलिए किया है कि सेल करने के लिए, कस्टमर आया लेके जाएगा, ओके। तो गुड्स सेल करें अगर, तो उस केस में देखिए ऐसा तो डेली कितनी एंट्रियां होती होगी गुड्स सेल करने की। गुड्स सोल्ड रुपीज, मान लेते हैं कुछ गुड्स बेच दिया हमने, तीस हजार रुपए का बेच दिया, सारा एक साथ थोड़ी बेचते हैं, दिखता रहता है। तो गुड्स सेल किया थर्टी थाउजेंड रुपीज का। अब यहां देखिए गुड्स क्या है, क्या है मतलब गोज आउट है ना, क्योंकि सेल कर रहे हैं तो गुड्स जाएगा, तो गुड्स को इस बार क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, परचेज नहीं कर रहे हैं कि डेबिट करेंगे, हाँ बेच रहे हैं तो गुड्स जाएगा, गोज आउट, पैसा आएगा इसके बदले में, वेरी गुड, तो कम्स इन, पैसा आएगा तो कम्स इन को क्या करेंगे, डेबिट। अब एंट्री बना के देखो बेटा, एंट्री हो जाएगी यहां पर cash account debit, cash account debit to goods. पर मैंने बोला गुड्स का कभी नाम नहीं लिखना है, अगर परचेज कर रहे हैं ना तो गुड्स अकाउंट डेबिट होता था ना, तो उसकी जगह परचेज अकाउंट डेबिट करते थे। यहां सेल कर रहे हैं तो गुड्स की जगह क्या आ जाएगा, सेल आ जाएगा, बस हो गया। ये बताने का मैं प्रयास कर रहा था। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अच्छे से समझ में आ रहा है तो बेटा थोड़ा सा हमें भी बताइए कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा है, आपको मज़ा आ रहा है। तो हमें कैसे बताएंगे आप, बड़ा सिंपल है, लाइक बटन दिख रहा है उसको दबा दो, मुझे पता चल जाएगा। जितने ज़्यादा लाइक आएंगे मुझे पता चलेगा, उतने ज़्यादा बच्चों को, उम, जो है पढ़ने में मज़ा आ रहा है, उतना ही बच्चे पढ़ने के लिए इंटरेस्टेड है, और फिर मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने का और टाइम टू टाइम बनाने का, ठीक है। इसके अलावा कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं, और हेल्प करना चाहते हैं और स्टूडेंट्स की तो शेयर कर सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.